नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपके घर आने वाले हैं तीन बड़ा देवता जिया दोसों अब आपकी जुनकाल पर वह चमतकार होने वाले हैं जिनें शुनकर आपको अपने आँखों पर यकिन नहीं होगा जिया दोसों पर दोसों आप शबी को बता दें कि दुख्यारों के दुख कौन हरता है जिवनकाल में शुक आखिर कौन देता है जिवनकाल में शबी दुस्मनों का घमन कौन तोड़ता है दोसों वो है भगवान जिया दोसों और यह श्मे वही भगवान आप शबी के जिवन उनकाल पर आने वाले हैं आपके छोटे छोटे कर्ष्टों को हरने आपके उनकाल की प्रिशानियों को दूर करने पिछले शुमे के मेहनत का फल देने तमाम जीवन की एची चीजें जिसे आप बहुत ज़्यदा प्रिशान है उन शुर्भी के लिए यश्मे भगवान बहुत आपके लिए यश्मे आप शवी के जिनकाल पर कौनशी बातें आपको ध्यान में रखनी है के शिवwowताओं को प्रिशन ने कर शक्ते हैं आंके आपको कौनशी उपाय करने हैं किसे आप इनकी पहचान करज़कते हैं और यहां द्यपता की आने के बाद आप शिविके जूनकाल में कौन-कौनशी बड़ी चमतकार होंगे, कौन-कौनशी बड़ी कुश गुब्रियां आपको मिलने वाली है दोसों तमाम जानकार इस वीडियो में बहुती गंभीर तरीकिशे ग्रहों के गोचर पर निर्मित बताए गए हैं तो दोसों वीडियो को अंत तक देखना अब आपका दाइट होगा जी दोसों उससे पहले दोसों जो भी भगवान भोलेनात शनिदेव और भगवान श्रीकिशन के सच्चे भगते हैं दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से तीनों का नाम लिख दें भगवान श्रीकिशन महादेव और शनिदेव आपक घर श्वेंग पधारे भक्त से श्री किष्वaiyaan प Seven ने कहा प्रभू या घर तो आपका है श्री में बोला ये गारी किष्कीrat है भक्त ने कहा आप की फिर श्रीकिष्व के बार में पूछा भक्त का एक उत्तर लिए आبد belki यहां तक घर कि शबी शदेश के लिए भी पूछा तब भी वह यही जवाब देते हैं कि ये शबाब के ही पूछा तेरा शरीर किश्का है भक्त बोला आपका फिर घर के पूझा अस्तान पर जाकर श्री किश्ण जी अपने तश्वीर की और इशारा करते हुए पूझते हैं कि ये किश्की है भक्त के आँखों में जो आएं बोला शिर्प यही मेरा है बल्कि शबापका है भगवान तन भी तेरा है मन भी तेरा है तेरा पिंड और तेरा प्ड़ान प्रभू शब कुछ तेरा है बस तू ही एक मेरा है जिया दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण के भक्त का या बात अगर आपको अच्छा लगा हो इन पर यकीन हुआ हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें भगवान श्रीकिष्ण आपके शभी मना कौना ही पूरी करेंगे और इनके लिए कमेंट बख्ष मिलिक दें जै श्रीकिष्ण राधे र जाएंगी तो आई दोस्तों बात करते हैं श्रबसे पर दोस्तों आप शिपीष्ण को भद्दादें कि हमारे जूंकाल में प्रिशान वह जाता है चार और अन्धकार दिखने लगता है तो दोस्तों में हम्हें यहाँ बात अन्ने चाहिए कि यह हमारी लिए परिक्ष्ण और इश्वर हमारा परिक्षा ले रहा है और दोसों आपने देखा है कि पिछले श्में कितनी दुख दर्द आपको मिले हैं कितनी शमश्याओं का आपने श्रमना क्या है लेकिन दोसों फिर भी आप घबराए नहीं यही तो परिक्षा है जे दोसों और इस परिक्षा में आपके घर आने वाले हैं जै दोसों हम आप शिवफ को बता दें कि आने वाले शिव मेए bearings अगर कोई गोमाता आ जाए तो दोसों इनए आप को भगवान का रूप मानना है ज़तों भगवान भुलिनात का रूप मानना है अगर आपके जोनकाल में कोई भी पक्ची आजाए तो दोस्वों इन्हें आपको मालाक्ष्मी का रूप मानना है कि दोस्वों भगवान किशी भी रूप में आशकते हैं शबसे पहले दोसों आपको इन्हें दिवी दिव दिरताओं को दिल शेप परणाम करना चाहिए शादे दोसों आपको बता दे कि अगर आपके जिवनकाल में कोई भी काला कुछता आजाए तो दोसों इन्हें आपको भगवान शुन्देप का रूप मनना है दोसों इन्हें आपको पहचानना है और इनको कुछ अवशी खिलाना है जहां तक होश्च के इन्हें का आपको आदर करना है दोसों जिवनकाल में और कुछ नहीं है भगवान ही है जो कि हमारे कर्ष्टों को हरते हैं जो दोसों लोग तो शुप कहने के लिए हैं लेकिन दोसों भगवान है जो कि कहते नहीं शुप किशी ना किशी रूप में आकर हमारे जिवनकाल की शमयशाओं को हर लेते हैं तो दोसों आपको बश करना क्या है आने वाले शुप में जब भी आपके घर के आश पास या पिर आपको कहीं ये शी चीज जिगदाए जिन में आपको बगवान का रूप दिखने लगे तो दोसों तूरंथ ही आप उसे परणाम कर ले और इश्वर से अपनी शारी दुख दर्द को शुना दे कि हे इश्वर हे प्रभू हमारे शारी कष्टों को हर ले हमारे जुनकाल में ये परिशानिया है जो कि हमें बहुत यदा दुख दे रही है दोसों आपके जुनकाल में जितनी भी शिकायत है आप वहर्ष में शर पकड़ कर शिर जुका कर इश्वर चे यहां कह दे यकीन मारे दोसों आपके जुनकाल की शभी परिशानिया तूरंत ही हल कर देंगे दोसों आप शुको बता दे कि अगले 24 घंटों की हैं अंदर आप शभी की जुनकाल में इशाद चमतकार होगा जिया दोसों तो आई दोसों बेशी की शाद बात करते हैं कि कौश्य महत्मुन बातों का ध्यान आपको अब रखना चाहिए कौश्वरियां आपको मिलने वाली है जब यह तीन बड़े देवता आपके घर पधारेंगे जिए दोस्मों तो दोस्मों वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्मों धर्म तद्यात्म की परति आपका आस्ता रहेगी आपका प्रवाश्याली तद्या शकारत्म व्यक्तित दूसरों के लिए यह उधारन बनेगा यह शवाव आपके कारी चेटर को योजनाबत तरीके से भिगनी भी पड़ सकता है प्रण दोस्मों यह शुमें धहरी और शयम बराकर रखें यह आपके लिए उचित होंगे दोस्मों बच्चों की किश्वी समस्या के निवारन में आपका श्योग जर्वी होगा कि में दोस्मों यह गलत परवर्ति के लोगों से मेल जो ना सब्सक्राव करने के लिए किया जा सकता है दोसों यह शुमें आपका कर्म तता पुर्शार्थ आपके लिए काम में शकलता और अप्लब भी आपको पर्दान करेगा दोस्तों यश में अपने दिमाग की अपेक्चा दिल के आवाज को सुनें दोस्तों किसी पॉलशी आदी में निवेश करने के लिए जो समय है आपके लिए उनुकूल होंगे दोस्तों घर की साथ सजा अत्वा सुधार शुमन्दी कारियों पर भी शमय वहतित होगा इसको प्रांदी दोस्तों कभी कभी अधित्तम काम की वज़ेशी शुवाब में चोचिड़ा पन भी आ सकता है घर के शुमस्याओं का हल रुणने में पारिवरिक जनों का शयोग भी आप अवशने दोस्तों यह शुमें भाईयों के शाथ भी मदर्शमन बना कर रखें क्योंकि दोस्तों कुछ अनबन होने की भी अशंका हो रही है इसको प्राद दोस्तों यह शुमें आपके लिए जो समयोंगे मंसिक तकलिपों का शामना करते वक्त आपको जो है दूसरों से ज्यादा खुद के विचारों पर अधिक ध्यान देने की अवश्यक्ता होंगी दोस्तों यश्मित दिन के अधिक वक्त जो है खुद को बहतरिन बनाने के लिए इस्तिमाल करें मन चाही पातों में परगती नो देखबाना आपके लिए दुख पैदा करशकता है फिलाल दोस्तों परस्तिती का शमना डटकर करना आपके लिए उच्चित रहेगा इसको परान दोस्तों यश्मित आपके लिए जो समय होंगे पिछले कुछ कमियों से सीख कर अपने दिन्चरिया में और अधिक बहतर शुदार लाने की कोशिश करेंगे जिसमें दोस्तों आप कमयाब भी रहेंगे पर तिष्टित लोगों के शाथ शमय व्यदित करना आप में शकार्तमक परिवर्टन भी लाएगा दोस्तों यश्मित रुके वे जो भी आपके काम है वह उचित समय पर पूरे भी होंगे इसको दोस्तों यश्म में वरिष्टता अनुववय व्यक्ति के या पर अनुववय लोगों की शला लेने से आपको संकोच नहीं करना चाहिए दोस्तों यश्में उनका मारदर्शन वापिर सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा परंतों दोस्तों नकार्वादर्शन पर वरिष्टी के लोगों के शाथ आपके लक्ष को यश्में भटका सकता है तो दोस्तों इनके इनसे आप दूर ही रहने की कोशिश करें यह आपके लिए बैतर होंगे इसकब्राण दोस्तों विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई के प्रती और अधिक ध्यान के अधित करने की आवशकता होंगी इसकब्राण दोस्तों यह श्में जिस काम से आपको मन की शांती प्राप्त होती है उसी काम को करने पर अधिक ध्यान देना आपके लिए आउशर होगा करिभी मित्र दोरा आपको खुशकवरी प्रापत हो सकता है परिवार से यस में ज़्यादा जो है मित्रता पुन वैवार रखें ये आपके लिए बैतर होगी इस गुपरां दोस्तों येश में युवाओ को कोई विशेस शंदी प्रापत हो सकती है दोस्तों आपको मिल रहे अवशर का चुनाव करतेश में अधिक सतरता रखने की आपको अवशरता होगी इस गुपरां दोस्तों येश में आपके लिए जिसे में होगी घर में किसी धार्मिक आयोजन्स को शंपन करने की युजनाई बनेगी यश में गरा गोचर आपके लिए कुछ नई उप्रोगदियों का निर्मान भी कर रहा है जो कि दोस्तों भईश में आपके लिए बहुत ही फाइद मर्शावट होंगे दोस्तों परिवार में परश्मता का महौल भी रहेगा प्रन्तों यश में कुछ अचानक ही बड़े खर्शे शमने आएंगे और दोस्तों यश में अपना बजट बना कर रखना आपके लिए बहुत जर्वी होगा तो दोस्तों कोई बड़े शमस्या भी आपके शमने आ सकती है परन्तों अपने सुपसिंदिकों से यश में इस पिसे पर विचार ब्रश करने से उचित हल भी आपको प्राप्ट होगा और दोस्तों अपने वहम और अपने गुश्य पर यश में आपके लिए बहतर होगी इसको प्राप्ट यश में आपके लिए समय होगी आपके दिंचरह के लिए समय होगी व्यक्तिकत बातों के बारे में किसी काम को आप बार बार सुने से सुरू कर रहे है तो दोस्तों इस वज़ेश्य आपका उस बात के बारे में उत्सा खत्म हो रहा है प्रस्तिती से हर ना माने और दोस्तों कठी शुमय में भी उनकर डट कर मुकाबला करने के उसर करें प्रस्तिती में बदलाव जरूर आएगा